हेलो गाइस आज की इस वीडियो पर मैं आपको एक 18650 लिथिया माइन सेल से एक 12 वोल बैटरी पैक बना कर दिखाऊंगा तो गाइस इस बैटरी से आप UPS इंबर्टर को चला सकते हो या फिर DC फैन को भी चला सकते हो तो गाइस काफी पावरफूल बैटरी पैक होने वाला है तो वीडियो को इन तक जरूर देखना और अच्छे लगेना वीडियो को लाइक कर देना तो फिर चले इसको बनाते है तो गाइस बैटरी का बाड़ी बारने के लिए मैंने यहापे PB सेट को ले लिया इसका चोड़ा है 7.4 cm और इसका लंबा है 14 cm उसके बद गाइस मैं इस तरह का दोपी सेट को ले लिया और इस दोनों सेट का मेजरमेंट सेम है तो इसका चोड़ा है 8 cm और इसका लंबा है 14 cm तो गाइस सबसे पहले मैं जो सीड लिया था उस सीड के दोनों साइड में मैं इस दोनों सीड को कुछ इस्तर के सेट करूँगा तो फटापट मैं दोनों सीड को इस सेट कर देता हूँ सो गाइस देख सकतो सबी सीट को मैंने फिक्स कर दिया अभी इसका इस साइट और इस साइट दोनों साइट को कवर करना होगा तो दोनों साइट को कवर करने के लिए मैं इस दोनों साइट को ले लिया इसके अंदर ही बैटरी रहेगा उसके बद मैंने यहां पर 18650 लिथियाम आयन सेल को ले लिया और गाइस यह 1200 एमेज का और यह 3.7 भोलका तो इसके जैसा मैंने यहां पर टोडल 21 पीस लिथियाम बैटरी ले लिया यह पर जो परपेल कलर का बैटरी यह सिर्फ 1200 एमेज का है इसके साइड में इसा नियोन कलर का बैटरी है इसका इमेज अलग है तो यह है 2200 एमेज का मुझे ना सेम एज का बैटरी नहीं मिल रहा था तो मैं इन बैटरी का यह उस करूँगा अभी guys इस 21 piece बैटरी को मैं 3 भाग में भाग कर दिया तो एक एक भाग में साथ साथ करके बैटरी रहेगा तो अभी guys इस तीनों भाग का बैटरी को मैं parallel में connect करूँगा guys बैटरी का connection करने से पहले बैटरी को हमें fix करना होगा तो बैटरीस को मैं hot glue से बड़िया से चिपका देता हूँ और guys बैटरीस को आपको ध्यान से fix करना होगा सबी बैटरीस का positive side को आपको एक side में रगना होगा और negative side को भी एक side में रगना होगा क्योंकि guys यहापे हम parallel connection कर रहे है तो guys देख सबी बैटरीस को मैंने fix कर दिया अभी हमें इसका connection करना होगा connection करने के लिए मैंने यहापे copper cover को ले लिया और guys आपको यहापे थोड़ा सा heavy gauge का wire लेकर connection करना होगा तो guys आपके पास अगा spot oiling machine है तो आप उससे ही connection करना मेरे पास तो spot oiling machine नहीं है इसलिए मैं solding iron से connection कर रहा हूँ और guys आप भी आगर solding iron से connection कर रहे हो तो आपको ध्यान से connection करना होगा तो solding iron को आपको बैटरी के उपर ज़्यादा दे तक पकड़ कर नहीं रगना है नहीं तो guys heat की बाद से बैटरी damage हो सकता है guys देख सकतों तीनों भाग का बैटरी को मैं parallel में connect कर दिया अभी इस तीनों भाग का बैटरी को हमें series में connect करना होगा तो पहला भाग का जो बैटरी रहेगा उसका positive उपर की side में रहेगा और second भाग का बैटरी का negative उपर side में रहेगा और जो 3rd buck का बैटरी है उसका भी positive उपर के साइड में रगना होगा तो बैटरी को series में connect करने से पहले बैटरी को हमें fix करना होगा तो गए इस 7 बैटरी को पहला में connect करने से इसका voltage तो 3.7 ही रहेगा लेकिन इसका जो mh है वो 7 गुना जादा हो जाएगा मतला 1200 गुना 7 करने से 8400 mh का होगा तो 8.4H का बैटरी बनेगा अभी का इस पहला बैटरी का positive pin को मैं second बैटरी के negative के साथ connect करूँगा तो इसमें छोटा छोटा wire देकर connect करूँगा और दूजरा बैटरी का positive को मैं तीजरा बैटरी के negative के साथ connect करूँगा तो मैं इसमें छोटा छोटा वायर दे कर इसका connection कर देता हूँ तो गाइस मैं इसको series में connect कर दिया तो अभी गाइस इस दोनों pin में माल्टी मीटर लाया कर एक बाद चेक कर लेता हूँ 12V आ रहा है या फिन नहीं तो गाइस देख सकतो 11.7V हो रहा है मतलब इसमें full charge नहीं है full charge हो जाने के बाद इसमें 12.6V में मिलेगा तो connection एकदम ठीक ठाकी है अभी गाइस इस बैटरी का charging के लिए और protection के लिए हमें एक BMS चाहिए तो मैंने यहाँ पे इस 3S 40A का BMS को ले लिया तो इसका connection बहुत ही easy है इसमें सारा कुछ printed है यहाँ पे 0V का pin और यहाँ पे 4.2V का और यहाँ पे 12.6V का और यहाँ पे 8.4V का तो पहले BMS को हमें battery के साथ fix करना होगा तो मैं इसके उपर hot glue दे देता हूँ अभी battery के उपर कुछ इस तर किसे chip का देता हूँ अभी guys इसका connection करना होगा तो अभी मैं 0V pin के साथ और 4.2V pin के साथ छोटा छोटा वायर देकर फटा पट सोल्डिंग करके connect कर देता हूँ अभी 0V का वायर को मैं इस pin पर connect कर दिया और 4.2V cover को मैं इस pin पर connect कर दिया और 8.4V cover को मैं इस pin पर connect कर दिया और 12.6V cover को मैं इस positive pin पर connect कर दिया गाइस देख सकते हो वी में इसको मैं battery के साथ connect कर दिया और आप भी आसानी से कर सकते हो तो guys battery को मैं box के अंदर permanent fix नहीं करूँआ मैं इसको removable बनाऊंगा ताकि इसमें कुछ problem आए ना तो हम इसे खोल के repair कर पाए इसलिए मैं यहाँ पे PV seat का छोटा छोटा चारपी seat को ले लिया अभी गाइस इस चारो seat को मैं इसके चारो corner में कुछ इस्तर के set करूंगा तो चारो seat को ही मैं फेवी quick से फटवर्ट चिपका देता हूँ मैंने चारो seat को set कर दिया अभी गाइस इसके अंदर जो बैटरी रहेगा वो थोड़ा बहुत हीट होगा ही इसलिए इसके side में मैं यहाँ एक ventilation बनाऊंगा ताकि बाहर का हवा अंदर भी जाए तो मैंने इसको drill machine से cutting करके फाइल से किसकर बढ़िया से clean कर दिया और एक bolt के अंदर मैं दो nut लिया और गाइस आपके बस अकर nut bolt नहीं है तो अब यहाँ पे सिधा wire को connect करके भी इसका terminal बना सकते हो अभी गाइस दोनो nut bolt को यहाँ पे set करने के लिए मैंने यहाँ यहाँ पे दो hole कर दिया उसके बद मैंने यहाँ यहाँ पे दो wire को ले लिया अभी इस दोनों wire को मैं दोनों bolt के उपर connect करूँगा तो दोनों wire को मैंने holding करके bolt के साथ connect कर दिया अभी का इस दोनों bolt को मैं इस hole के अंदर से ले जाके nut से बड़िया से कस दिया उसके बद मैंने यहाँ पे इसको ले लिया ताकि battery इसके अंदर आच्छे से fix रहे है अभी कर दिया और box के चारो corner पे भी मैंने hole कर दिया तो battery नहीं यहाँ पे थोड़ा सा हील रहा था इसलिए मैंने इसको आच्छे से fix कर दिया अभी इसका cover को लगा के चारो corner में मैंने चार bolt आकर बड़िया से कस दिया सो गाईस देख सकतो हमरा battery बन गया है लेकिन ऐसे ही आच्छा नहीं लग रहा है तो मैंने इसको spray paint से color कर दिया इसका top पे मैंने neon color कर दिया और नीचे का side को मैंने छोड़ दिया क्योंकि ऐसे ही दोनो color काफी आच्छा लग रहा है अभी दोनों बोल के साथ मैं nat को लगा ल तो चलिए गईस अभी इस battery को हम charge कर लेते हैं तो charge करने के लिए मैंने adapter को board पर connect कर दिया अभी गईस इस charging cable के साथ जो cleave लगा है इसे मैं battery के साथ connect करूंगा तो positive को मैंने positive terminal में connect कर दिया और negative को negative के साथ connect कर दिया अभी इसको थोड़ा देर charge कर लेता हूँ चलिए गईस battery का voltage को चेक करते हैं चार्ज करने के बाद कितना फोल इंक्रियेज हुआ है तो guys देख सकतो 12.2 फोल्ट हो कर रहा है तो यह 12.6 फोल्ट पर full charge होता है तो मैं इसको और भी थोड़ा सा charge कर लेता तो यह full charge हो जाता तो मैंने यहाँ पे 775 DC मोटर को ले लिया बैटरी से मैं कुछ heavy load चला कर दिखाऊंगा तो मैंने यहाँ पे 200 वाट का UPS inverter का kit को ले लिया और इसके साथ मैंने socket भी connect कर दिया अभी इसका wire को मैं बैटरी के साथ connect कर देता हूँ तो गाइस देख सकतो inverter में radio lady जल रहा है तो यह अभी on है चले अभी इससे कुछ load चलाएंगे तो मैंने यहाँ पे मेरा phone का charger को ले लिया अभी इसको socket के साथ connect कर देता हूँ मैंने यहाँ पे power bank को ले लिया तो मैं इसको charge कर दिखाँँगा तो charger के всего को मैं power bank के साथ connect कर देता हूँ अभी inverter को wire को मैं battery के साथ connect कर देता हूँ तो गाइस देख सकतो battery के साथ मैंने जैसे यो air को connect कर दिया inverter on हो गया है और power bank भी charging हो रहा है मेरे पस अभी फोन नहीं है तो मैं पावर बैंक को चार्ज करके दिखा रहा हूँ गाइस आप अपना फोन को भी चार्ज कर सकते हो और घर का लाइट को भी जला सकते हो तो गाइस इस बैटरी को अब अपना UPS Inverter के साथ कानेट करके मास्त दिउस कर सकते हो तो गाइस आपको इस बैटरी कैसा लगा कोमेंट करके जरूर बताना और वीडियो अगर अच्छ लगेना तो लाइक कर देना तो फिर चली आज के लिए बास इतना ही फिर मिलते किसे और एक नए वीडियो पर